हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज मैं किचन के कुछ टिप्स और ट्रिक्स आपके साथ शेयर करूंगी जो आपके समय और पैसे दोनों की बचत करेगी और साथ ही साथ छन्नी से चाकू और छुरी को कैसे तेज किया जा सकता है उसका वीडियो भी आपके साथ शेयर करूंगी। तो चलिए देखते हैं पहली यूज़फुल टिप। दोस्तों, ऐसी कई चूड़ियाँ हमारे पास होती हैं जो कि पुरानी हो जाती हैं और इसका इस्तेमाल हम नहीं करते हैं। तो आज मैं इसका एक बहुत ही अच्छा ऑर्गेनाइजर बनाकर आपको दिखाऊंगी। दोस्तों, पेन तो हमारे सभी के घरों में होती ही हैं और जिनके घरों में बच्चे पढ़ाई करते हैं वहाँ तो पेन ढेर सारे होती है। और जब हमारे पास पेन होल्डर नहीं होता है तो पेन इधर उधर पड़ा रहता है और जब हम खोजते हैं तो हमें समय पर पेन नहीं मिल पाता है। तो आप क्या करिए, एक चूड़ी ले लीजिए, कोशिश करिए कि चूड़ी मेटल की हो, उसमें आप पेन को इस तरह से ऑर्गेनाइज कर दीजिए। देखिए पेन कितनी अच्छी तरह से ऑर्गेनाइज हो गया है। अब आप इसे कहीं पर भी हैंग कर सकते हैं। आप चाहें तो बच्चों की टेबल के ऊपर भी इसे हैंग कर सकते हैं। तो जब भी बच्चे पढ़ने जाएंगे तो उन्हें तुरंत ही पेन मिल जाएगा और जब भी आपको भी ज़रूरत होगी तो आप भी वहां से पेन निकाल कर अपना काम कर सकती हैं और सारे पेन एक ही जगह ऑर्गेनाइज रहेंगे। अभी इस चूड़ी में और भी पेन आ सकती है। आपको मेरी ये टिप कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइएगा। तो चलिए चलते हैं दूसरी यूजफुल टिप की तरफ। दोस्तों, जब हम हरी मिर्च को स्टोर करते हैं तो उसे हम पहले अच्छी तरह से धुल लेते हैं। उसके बाद इसे हम कपड़े से पोंछ लेते हैं। कपड़े से पोंछने के बाद हम इसके डंठल को तोड़ देते हैं। डंठल को तोड़ने से हरी मिर्च सड़ती नहीं है और ना ही जल्दी सूखती है। उसके बाद इसे हम डब्बे में स्टोर करके रख देते हैं। इससे हरी मिर्च हमारी बहुत लंबे समय तक ख़राब नहीं होती है और ये ऐसे ही हरी बनी रहती है। देखिए, मैंने हरी मिर्च को तोड़ दिया है। अब इसे हम स्टोर कर लेंगे, मगर इस डंठल का हम क्या करेंगे? आज मैं आपको इस डंठल का प्रयोग बताती हूँ। ये हमारे बहुत ही काम आने वाला है। आप ले लीजिए एक बाउल में थोड़ा सा पानी, क्योंकि हमारी डंठल थोड़ी कम है इसलिए मैं इसमें आधा बाउल पानी ली हूँ। अब इस पानी में हमें डंठल को डाल देना है और इसे दो से तीन घंटे ऐसे ही रखना है। अगर आपके पास समय है तो आप इसे ओवरनाइट रख सकते हैं। उसके बाद आप इसे अपने पेड़ पौधे में डाल दीजिए। ऐसा करने से आपके पेड़ पौधों में कीड़े नहीं लगेंगे और उनकी ग्रोथ भी अच्छी होगी। दोस्तों, ठंड के मौसम में पेड़ पौधों में बहुत ही जल्दी कीड़े लग जाते हैं, तो अगर आप इस तरह से पेड़ पौधों में मिर्ची के डंठल का पानी डालेंगे तो उसमें कीड़े नहीं लगेंगे और आपके पेड़ पौधों की ग्रोथ भी बहुत ही अच्छी होगी।
ये मेरी आजमाई हुई टिप है, एक बार इसे आप ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए चलते हैं दूसरी यूज़फुल टिप की तरफ। दोस्तों, जब हम शॉपिंग करने जाते हैं तो इस तरह के कागज़ के कैरी बैग हमें मिलते हैं, जिसका हम इस्तेमाल नहीं समझ पाते हैं और इसे फेंक देते हैं। आज मैं आपको इसका बहुत ही अच्छा ऑर्गेनाइजर बनाकर दिखाती हूँ। पहले आप इसे आधा मोड़ लीजिए। देखिए इस तरह से इस बैग को हमें आधा मोड़ लेना है। उसके बाद इसे हमें खोल लेना है, फिर इसे हमें कट कर लेना है। पहले हम किनारे की तरफ से कट करेंगे। इसे भी हमें आधा कट कर लेना है, नीचे का हिस्सा हमें नहीं कट करना है। मैं आपको इसे काट कर दिखाती हूँ। वीडियो को आप पूरा देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। देखिए इस तरह से हमें इसे आधा कट कर लेना है। इसी तरह से दूसरी तरफ भी हमें कट कर लेना है। दोस्तों, आप मेरी वीडियो किस शहर किस देश से देख रहे हैं मुझे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइएगा, और आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी वो भी कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइएगा। और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। देखिए दोनों तरफ से मैंने बैग को कट कर लिया है। अब हम इसे खोल लेंगे। उसके बाद जिस हिस्से को मैंने कट किया है उसे हम अंदर की तरफ मोड़ देंगे। देखिए इस तरह से इसे हमें अंदर की तरफ मोड़ लेना है। आप वीडियो को ध्यान से देखेंगे तो आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। इसी तरह से हमें चारों तरफ से इसे मोड़ लेना है। ये हमारा एक डब्बा बनकर तैयार हो गया है। ये काफ़ी टाइट होता है। अगर आपको लगता है कि ये थोड़ा लूज़ है तो आप नीचे की तरफ एक गत्ते को डाल सकते हैं, जिससे ये काफ़ी मजबूत बनकर तैयार हो जाता है। देखिए ये हमारा थैला बनकर तैयार हो गया है। अब आप इसमें कपड़ों को ऑर्गेनाइज करके रख सकती हैं। आप चाहे तो इसे अलमारी में भी रख सकती हैं। इसमें कपड़े बहुत ही अच्छी तरह से रहते हैं और उसकी तह भी ख़राब नहीं होती है। आप इस तरह से बच्चों के कपड़ों को एक जगह ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। इसमें रखने के बाद आप चाहें तो इसे अलमारी में भी आसानी से रख सकते हैं। देखिए एक जगह कितने कपड़े ऑर्गेनाइज होकर रख रहे हैं। आप चाहें तो इसे खड़ा करके रखिए या फिर आप इस चाहें तो इसे लिटाकर अलमारी में रख सकते हैं। I hope आपको ये टिप पसंद आई होगी। तो चलिए चलते हैं दूसरी यूजफुल टिप की तरफ। दोस्तों, जब हमारे चाकू और कैंची की धार कम हो जाती है तो हम इसे बाज़ार ले जाते हैं इसकी धार को तेज़ कराने के लिए। मगर आज मैं आपको एक छन्नी की मदद से इसकी धार को कैसे तेज़ करेंगे उसका वीडियो शेयर कर रही हूँ। दोस्तों, आप घर में ही छन्नी की मदद से अपने चाकू कैंची की धार को तेज़ कर सकती हैं। उसके लिए आप क्या करिए, ले लीजिए एक सैंड पेपर। ये बहुत ही आसानी से बाज़ार में मिल जाता है। दोस्तों, ये काफ़ी खुरदुरा होता है, इसलिए इसे हम हाथों से नहीं करेंगे वरना हमारे हाथ खराब हो जाएंगे। तो इसलिए हम इसका इस्तेमाल हाथों से ना करके छन्नी की मदद से करेंगे। अब हम क्या करेंगे, ये सैंड पेपर ले लेंगे और ले लेंगे डबल साइडेड टेप। देखिए ये छन्नी के बराबर कटा हुआ है। अब हम उसी के बराबर डबल साइडेड टेप को कट कर लेंगे। मेरा डबल साइडेड टेप थोड़ा पतला है तो मैं इसे दो टुकड़े में कट करूँगी और इसे छन्नी पर चिपकाऊंगी। देखिए इस तरह से इसे मैंने दो टुकड़ों में कट कर लिया है। अब इसे हम छन्नी पर चिपका देंगे। देखिए इस तरह से इसे हमें लंबाई में चिपका लेना है और जो ऊपर का कागज़ है उसे हमें निकाल देना है और इसके ऊपर हमें ये सैंड पेपर चिपका देना है। डबल साइडेड टेप की मदद से सैंड पेपर इस पर आसानी से चिपक जाता है। देखिए इस तरह से हमें सैंड पेपर इस पर चिपका देना है। अब हमें क्या करना है कि हमें चाकू और कैंची लेनी है और इस छन्नी की मदद से हम चाकू और कैंची की धार को तेज कर देंगे। इस सैंड पेपर से चाकू और कैंची में धार बहुत ही अच्छी तरह से लग जाती है। अब आपको बाज़ार जाकर पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप बहुत ही आसानी से घर में ही चाकू और कैंची की धार को तेज कर लेंगे। इसी तरह से आप कैंची की भी धार को तेज कर सकते हैं। I hope आपको मेरी ये टिप पसंद आई होगी। आपको मेरी कौन सी टिप ज़्यादा अच्छी लगी मुझे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइएगा। देखिए एक छन्नी की मदद से कितनी आसानी से चाकू और कैंची में धार लग गई है। I hope आपको ये टिप पसंद आई होगी। तो चलिए चलते हैं दूसरी यूजफुल टिप की तरफ। दोस्तों आज मैं इस कंघी का इस्तेमाल सिलेंडर पर कैसे करूंगी उसका वीडियो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। दोस्तों कभी-कभी सिलेंडर में इस तरह के धागे नहीं होते हैं, तब इस ढक्कन को खोलने में हमें काफ़ी दिक्कत होती है, ये आसानी से खुलते नहीं हैं। तो हम कंघी ले लेंगे और कंघी के आगे वाले हिस्से को हम इसमें फंसा देंगे और उसके बाद आप इसे आसानी से निकाल सकते हैं। देखिए कितनी आसानी से ये निकल गया है। आप मोटी या पतली किसी भी कंघी से इसे आसानी से खोल सकती हैं। मैं आपको एक बार और करके दिखाती हूँ। देखिए जो इसमें तार वाला हिस्सा है उस पे आप कंघी को फंसा दीजिए और फंसाने के बाद आप इसे आगे की तरफ खींचिए और उसके बाद आप दूसरे हाथ से ढक्कन को उठा दीजिए। देखिए ये ढक्कन कितनी आसानी से खुल गया है। अब अगर ढक्कन में धागा नहीं लगा हुआ है तो आपको कोई भी मशक्क़त करने की ज़रूरत नहीं है। आप कंघी लीजिए और ढक्कन को आसानी से खोल लीजिए। I hope आपको मेरी ये टिप पसंद आई होगी। आपको मेरी कौन सी टिप ज़्यादा अच्छी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए।